Hey everyone, so guys यह है अपनी ब्रेजा VXI 2022 model और यह footage प्रोवाइट की है दीपक पर्मा भाई ने Thank you दीपक भाई हमारे viewers को यह footage प्रोवाइट करने के लिए So guys इससे पहले मैंने ना LXI variant की वीडियो बनाई थी और आप इसको compare कर लेते हैं VXI से कि इसमें हमें क्या extra features मिल जाते हैं और कौनसा variant जदा value for money होने वाला है तो start करते हैं इसके exterior से तो इसमें आपको ना same भाई LXI वाले projector headlamps मिलते हैं जो halogen based रहने वाले हैं मुझे भाई लग रहा था कि इसमें हमें पहले VXI में जैसे हमें dual barrel LED projector headlamps मिलते थे ना वो ही मिलेंगे with DRLs बट अब लगता है कि वो जो headlights है ना वो सिर्फ top two trims में available होंगी जो ZXI and ZXI plus रहने वाले हैं fog lamp इस वाली variant में भी नहीं मिलते भाई जो मिलने चुँए थे तो front से ना car exactly same है like VXI चलते हैं side profile पे तो यहां बस एक change है जो मैं देख पा रहा हूँ and वो है इसके A pillars पे जो black out कर दिया गया है जबकि अगर आप LXI को देखोगे ना तो उसमें जो A pillars है यह body colored है बागी भाई base variants से ही ना इसके जो side turn indicators है ना वो mirror mounted है जो काफी अच्छी बात है LXI की तरह VXI में भी न roof rails missing है पतानी क्यों उपर आपको shock fin antenna मिल जाता है same LXI VXI दोनों में मतलब base variants से ही आपको shock fin antenna मिल जाता है उसमें same 16 inch के rims मिलते हैं आपको इसमे and 16 inches के tires मिल जाएंगे with wheel covers पहले आपको push button start stop मिलता था VXI variant में जो अब मारूती ने घायब खड़ दिया है VXI variant से उसके बाद बात करते हैं rear profile की तो यह exactly same है LXI की तरह and कुछ extra नहीं है यहाँ पे जबकि यहाँ मारूती rear view camera easily add on कर सकती थी smart hybrid technology आपको LXI में भी मिलती है same सारे variants में मिल जाएगी जिससे अब car better mileage देगी previous model से अब बात करते हैं interiors की तो इसमें आपको electrically adjustable ORVM के साथ साथ electrically fold unfold का भी option मिलेगा जो LXI में missing था साथ ही आपको यहाँ 7 inches का infotainment system मिलेगा with four speakers जो different है top model से top model में आपको 9 inches का infotainment system मिलेगा and साथ ही steering mounted audio controls मिल जाएंगे जो LXI में नहीं थे LXI में manual AC controls मिल रहे थे and VXI से आपको automatic climate control मिलना start हो जाएगा same decat steering wheel मिलेगा आपको सारे ही variants में साथ ही VXI में आपको set in silver की outline भी मिलेगी dashboard पे जो काफी अच्छी लग रही है and LXI में नहीं थी ये एक और feature है add-on जो VXI में आपको extra मिलता है center armrest VXI में भी आपको provide नहीं किया गया है and सारे variants में आपको rear receivers दे दे गए है LXI variant में भी जो बहुत ही अच्छी बात है यार rear में दो और add-ons है VXI variant में एक तो इसमें आपको rear में भी adjustable headrest मिल जाएंगे जो VXI में नहीं थे and साथ ही parcel tray भी मिल जाएगी और वो भी LXI में missing थी idle start stop और traction control आपको सारे ही variants में मिल जाते हैं base variants से ही so guys ये थी अपनी VXI brezza 2022 variant का detail and भाई अभी तक ना मेरे को LXI ही जादा value for money लग रहा है as compared to VXI cause पहले ना हमें VXI में काफी extra features मिलते थे जैसे dual projector LED headlamps मिलते थे push start stop मिलता था with request sensor तो अब ये feature आपको VXI में नहीं मिलते ये शायद ZXI और ZXI plus में मिलेंगे अब ये सारे features से लगता है कि ना LXI variant ही जादा value for money रहने वाला है फिलाल अभी इसकी price reveal नहीं हुई है जो कल होने वाली है अगर आप LXI variant का walk around video देखना चाहते हो ना तो मैं उसका link उपर i button में दे दूँगा इसकी जो price है ना वो around 9,10,000 के आसपस होने वाली है इसकी VXI variant की जो की X showroom रहने वाली है अगर आप लोग इस variant को book करना चाहते हो ना या कोई भी variant गल्दा का book करना चाहते हो तो आप अपने nearest मारूती के showroom पे जाके इसको book कर सकते हो इसकी bookings open हो चुकी है आप लोग बताओ कि आपको इसका कौन सा variant ज़्यादा बढ़िया लग रहा है LXI या VXI में से सो बस यही था है राज की वीडियो में मिलते है गाइस फिर ऐसी किसी next वीडियो में तब तक ले यार take care and see ya